सब्सक्राइब कीजिए All About Medicine चैनल को और बेल आइकन को दवाईए हमारे लेटेस्ट अब्डेट्स सबसे पहले दिखने के लिए हेलो फ्रेंट्स स्वागत थे आपका All About Medicine चैनल में मेरा नाम है अमित कुमार फ्रेंट्स आज मैं आपको स्पीड हाइट कैपसूल के बारे में बताऊंगा यह स्पीड हाइट कैपसूल कद बढ़ाने के लिए ली जाती है तो आज के वीडियो में मैं आपको इसी स्पीड हाइट कैपसूल के बेनेफिट्स के बारे में बताऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स ये स्पीड हाइट कैपसूल एक आईर्विदिक प्रोडक्ट है इसमें ऐसे कई जड़ी बोटियां और ऐसे पोशक तर्तों सामिल हैं जो किसी व्यक्ति के कद को लंबा करने के लिए ज़रूरी होते हैं इस कैपसूल में मौज़ूद एलिमेंट्स हमारे बोडी में अधिक से अधिक अमीनो एसेट्स का उत्पादन करते हैं जिससे की ग्रोथ हार्मोन का पूड़क्शन हो शकते हैं इस कैपसूल के कॉंपजिशन्स आप स्क्रीन उपर देख सकते हैं तो अब बात आती है कि क्या स्पीड हाइट कैपसूल रियली में हाइट को इंद्रीज कर सकता है तो हाँ यह कर सकता है बगर उसके भी कुछ नियम होते हैं नियम यह है कि इस कैपसूल को लेने वाला व्यक्ति जेनरली 13-19 सल का होना चाहिए साथ ही आपको इस कैपसूल का सेवन करने के दोरान परियाप्त व्यायाम करने होंगे योगा करने होंगे जोगिंग वगेरा भी करने होंगे आपको अधिक से अधिक हरी सबजिया फॉलादी भी खाने होंगे तब जाके आपकी हाइट इंद्रीज हो सकती है अब बात करते हैं इसके दोसेज़ की तो फ्रेंट्स स्पीड हाइट कंपनी के अनुसार इसे 12 साल से उपर का कोई भी व्यक्ति ले सकता है जैनरली 12 से 18 साल तक के बच्चे इसके एक केपसुल को दिन में एक बार ले सकते हैं और 18 साल से उपर के लोग इसे एक केपसुल दिन में दो बार ले सकते हैं मगर मेरी माने तो आप इसे फिजिस्टियन की सला से ही तो थेंग यू फ्रेंट्स अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें और आपके क्या विचार है स्पीड हाइट के अक्सुल के बारे में वह जरूर बताएं तो अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में तक तक के लिए गुड़ बाई